नमस्कार, आप सभी को एक और नई live trading की वीडियो में आप सभी को मैं स्वागत करता हूं। और आज मैंने ये फर्स्ट ट्रेड ले लिया है जहां पे मैंने 42,400 कॉल को शॉर्ट किया है और 43,200 कॉल को मैंने हेजिंग किया है। और यहां पे देखेंगे तो अभी कॉस्ट टू कॉस्ट ही ट्रेड कर रहा है। एट्टी रुपीज़ का, हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट आपको दिख पी एन एल में देखने के लिए मिल रहा होगा। और इसके पीछे क्या लॉजिक है जो मैंने निफ-, बैंक निफ्टी को शॉर्ट किया है उसको एक्सप्लेन करूंगा ताकि आपको एक लर्निंग कंटेंट मिल सके। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि एक स्टार्टिंग में एक शार्प डाउन अपसाइड की गैप अप खुलने के बाद एक डाउन साइड के प्रेशर आया। प्रेशर आने के बाद प्रीवियस टाइम जो क्लोजिंग था वहाँ पे मार्केट सपोर्ट लिया। सपोर्ट लेने के बाद फिर यहाँ पे आप देखेंगे तो multiple candle in a three minute time पे, पे रेसिस्टेंस करने लगा। और एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि जो फर्स्ट ये जो बुलिश कैंडल बनाया था, यहाँ पे आप देखेंगे कि ये शूटिंग स्टार टाइप का कैंडल है, इसी के रेसिस्टेंस लेकर करके यहाँ पे मल्टीपल कैंडल होल्ड कर रहा है। तो मैं इसको यहाँ पे से, यहाँ लगभग इस एरिया पे मैंने इसको शॉर्ट किया है बैंक निफ्टी को, जिसके यहाँ पे मैंने कॉल को शॉर्ट किया है डाउन साइड के मोमेंटम को व्यू लेकर करके। और मैं वेट कर रहा हूँ कि ये वाला जो सपोर्ट है, आज का ये सपोर्ट है इन थ्री मिनट टाइम फ्रेम पे, इसको अगर बैंक निफ्टी ब्रेक करता है ना तो आपको यहाँ पे 42,200 के अप्रोक्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल सकता है। ये टारगेट वन वे दे सकता है, क्योंकि देखेंगे तो मार्केट एक बहुत दिनों से विन वन वीक से वॉलेटाइल बहुत ज़्यादा रह रहा है, up down up down up down करते जा रहा है। तो मैं उसी के अकॉर्डिंग मैं थोड़ा सा टॉप पे ही इसको सेल करने की कोशिश किया हूँ और वेट कर रहा हूँ ये वाला लेवल का। अगर ये इसको ब्रेक करता है तो बैंक निफ्टी में एक आपको डाउन साइड के मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है, जो कि आपका बयालीस हज़ार दो सौ पचास के अप्रोक्स आपको वन वे रैली करते हुए देखने के लिए मिल सकता है। तो अगर यहाँ पे मैं अपनी अभी प्रॉफिट दिखाऊं तो पीएनएल अभी देखिए धीरे धीरे इंक्रीज हो चुका है, दो सौ बयालीस रुपया के ढाई सौ के अप्रोक्स हम लोग प्रॉफिट में इनरोल हो चुके हैं। मैं आपको जैसे जैसे प्रॉफिट बढ़ता है या स्टॉप लॉस होता है, मैं आप लोगों को सारे चीज़ों को एक्सप्लेन करूंगा ताकि आप एक लर्निंग कंटेंट ले सके। और मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पे है, अगर इस एरिया को निकालता है बैंक निफ्टी तो मैं यहाँ से निकल जाऊंगा। मार्केट देखेंगे कि धीरे धीरे यहाँ पे एकदम साइडवेज ही है, अभी कोई ज़्यादा मोमेंटम नहीं हो रहा है। अप डाउन अप डाउन, एक एक कैंडल बुलिश एक कैंडल रेड बना रहा है, जिसके वजह से थोड़ा सा हम लोग को ऑप्शंस प्रीमियम का डीके का बेनिफिट्स मिल रहा है। और यहाँ पे हम लोग 200 के अप्रॉक्स प्रॉफिट में इनरोल हो चुके हैं, फाइनल प्रॉफिट 200 के अप्रॉक्स चल रहा है। वेट करते हैं अपनी टारगेट के लिए कि ये वाला लेवल को थोड़ा बैंक निफ्टी निकाले तो डाउन साइड की मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है, इसीलिए अभी होल्ड किए हैं। अगर आप देखेंगे तो इसी लेवल पे मल्टीपल कैंडल यहाँ पे बना रहा है। यहाँ से दो कंडीशन आपको देखने के लिए मिल सकता है, एक सपोर्ट लेकर करके ये वाला लेवल को ब्रेक कर सकता है, अदरवाइज फिर अगर इसको ब्रेक करता है तो एक आपको डाउन साइड की मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। क्योंकि यहाँ पे देखेंगे तो one two three four five six candle का एक ही सपोर्ट लेता हुआ यहाँ पे बैंक निफ्टी दिखाई दे रहा है। तो मे बी यहाँ से कुछ भी हो सकता है। वेट करते हैं अपनी स्टॉप लॉस के लिए और अपनी टारगेट के लिए। दो सौ तिरानवे रुपया पचहत्तर पैसे पे मैंने अपना ट्रेड क्लोज किया है आज लॉस के साथ। हालांकि यहाँ पे वन टाइम ये 900 का प्रॉफिट भी चल रहा था। अगर मैं आपको इस ट्रेड में अगर लो की बात करूँ तो अगर मैं आपको यहाँ पे लो दिखाना चाहूँगा, इस ट्रेड को मैंने बयालीस हज़ार चार सौ की कॉल को सेल किया था, तो मैंने यहाँ पे इसको लो देखेंगे तो एक सौ अड़सठ पे यहाँ पे आपको लो दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे एक सौ अड़सठ रुपये का यहाँ पे आपको लो देखने के लिए मिल रहा होगा, एक सौ अड़सठ रुपये का। लेकिन और मैं ऑर्डर हिस्ट्री दिखाऊं तो ये अप्रॉक्स मैंने इसको कब सेल किया है, यहाँ पे आप देखेंगे तो बारह बजकर करके पंद्रह मिनट पे मैंने इसको सेल किया है, और जो कि उस समय एक सौ छियानवे पे मैंने इसको सेल किया। हालांकि जब मार्केट यहाँ से एक अप साइड की रैली कंटिन्यू करने लगा तब जाकर कर करके मैं यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ ताकि आपको एक बेहतर लर्निंग मिल सके। मैंने क्यों किया, क्योंकि देखिए मार्केट जो है से वो टोटली एक रेंज में फंसा हुआ है मार्केट, और इसी रेंज में अप डाउन अप डाउन कर रहा है। लेकिन जब ये ऊपर वाला लेवल यानी कि वो हाई को यहाँ पे निकाला, सॉरी देखिए बारह बज के पंद्रह मिनट वाला यहाँ पे यह कैंडल है, क्योंकि ये प्रीवियस हाई था बयालीस हज़ार चार सौ इकतीस का और फिर ये एक नया हाई बना दिया था बयालीस हज़ार चार सौ पचास का। तो मैं यहाँ पे निकल गया क्योंकि मेरा जो आज डे का हाई था आ, ये वाला सेकेंड हाई था, उसी मेरा स्टॉप लॉस था और जो कि लास्ट में ये लेकर के चला गया। तो मैंने खुशी खुशी दे दिया। कल मैंने छब्बीस सौ बनाया तो आज तीन सौ रुपया देने में कोई दिक्कत नहीं है। तो आज का ट्रेडिंग लॉस के साथ क्लोज होता है, क्योंकि देखिए लॉस आपका मिनिमाइज होना चाहिए, प्रॉफिट आपका मैक्सिमाइज होना चाहिए। तो हमेशा लॉस को अपने डिसाइड से कीजिए और एक स्ट्रॉन्ग माइंडसेट के साथ ट्रेड कीजिए, तब कल जाकर करके। अगर मैं आज ओवर ट्रेडिंग किया होता तो इस रेंज में मुझे आज फ्लक्चुएशन के दौरान सिर्फ स्टॉप लॉस ही देखने के लिए ही मिलता। तो आज बस इतना ही है, मिलते हैं फिर कल।